एक अच्छे लेवल की photography करने के लिए आपको एक अच्छे बेस्ट कैमरे और लेंस के साथ साथ एक अच्छे फॉर्मेट्स की भी ज़रूरत पड़ती है, जिस फॉर्मेट में आप फ़ोटो को खींच के एक अच्छी उसके अंदर कलर ग्रेडिंग कर सकें और अच्छे से उसको क्रिएटिवली बना सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं Goyal Technical. आज हम बात करेंगे कि ऐसे फॉर्मेट के बारे में जिसमें आप अच्छी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, कलर टोन अच्छा कर सकते हैं उसका और अच्छी एक क्रिएटिव फ़ोटो बना सकते हैं। फ़ोटो देखने पर ऐसा लगेगा कि किसी अच्छे प्रोफेशनल कैमरे और एक बहुत महंगे लेंस के साथ में photography आपने करी है। तो उसके लिए एक फॉर्मेट की ज़रूरत होती है, उससे बोलते हैं रॉ फॉर्मेट। रॉ फॉर्मेट में अगर आप photography करते हैं तो उसके अंदर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी हो रही है जिसमें आप अपना ब्राइटनेस चेंज कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट चेंज कर सकते हैं, सेचुरेशन चेंज कर सकते हैं, साथ ही एक्सपोजर चेंज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी इसके अंदर आपको रॉ फॉर्मेट के अंदर मिल जाती है। जनरली बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग जो शूट करते हैं वो जेपीजी फॉर्मेट में शूट करते हैं। जेपीजी फॉर्मेट क्या होता है, जब भी आप फोटो शूट करते हैं तो camera ऑटोमेटिक उसके अंदर ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सेचुरेशन खुद ही फिक्स कर देता है। और जब उसको आप कंप्यूटर पे, जब उसको किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू जब उसमें कलर ग्रेडिंग करने की कोशिश करते हैं तो थोड़ा बहुत उसके अंदर आप चेंजेस कर सकते हैं। बाकी अब उसमें आप सोचें कि आप बिल्कुल एक प्रो लेवल के अगर आपको उसके अंदर कलर ग्रेडिंग करना तो उसमें पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि उसमें बीट रेट भी कम होता है और साथ ही में उसके अंदर इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती है जिससे हम उसके अंदर काफ़ी चेंजेस कर सकते हैं। उसके लिए एक फॉर्मेट होता है रॉ फॉर्मेट। रॉ फॉर्मेट में अगर आप शूट करते हैं तो उसके अंदर आप हर तरह से कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं, कैसा भी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। तो अब रॉ फॉर्मेट को चालू करने के लिए एक सेटिंग होती है, वो सेटिंग कहाँ मिलेगी इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा, पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए मैं आपको कैमरे के अंदर ही चल के दिखा देता हूँ कि किस टाइप से आपको कहाँ पे जाके रॉ फॉर्मेट को इनेबल करना होगा, जिससे आप जब भी photography करेंगे तो आपका फ़ोटो रॉ फॉर्मेट में आएगा। रॉ फॉर्मेट को चालू करने के लिए सबसे पहले आपको एक कैमरे को लेना होगा, जिसके साथ में आपको एक इसमें मेनू बटन आपको मिल जाता है। मेनू बटन में आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप मेनू बटन पे क्लिक करते हैं तो आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सभी ऑप्शन में आपको जाने की ज़रूरत नहीं, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं। सेकंड नंबर का जो ऑप्शन होता है इसके अंदर आपको नाम मिल जाता है शूटिंग मेनू के नाम से। शूटिंग मेनू के अंदर आप जैसे नीचे जाएंगे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन इसमें मिलते हैं। तो फोर्थ नंबर का जो ऑप्शन होता है Image quality, आपको उसके अंदर क्लिक करना है। अब देखिए बहुत सारे ऑप्शन इसमें आपको मिल जाते हैं। किसी भी चीज़ में आपको कन्फ्यूजन होने की जरूरत नहीं, सिंपली इसमें सब कुछ लिखा है। आपको रॉ फॉर्मेट लिखा है, RAW+JPEG fine, मतलब रॉ के साथ साथ एक अच्छी, बहुत अच्छी आप जेपीजी फॉर्मेट में भी फोटो कैप्चर कर सकते हैं। साथ ही में सेकंड ऑप्शन आपको मिल जाता है RAW+JPEG नॉर्मल, इसके अंदर आपको जेपीजी का नॉर्मल फोटो मिलेगा, साथ में रॉ का भी फोटो मिलेगा। इससे प्लस का मतलब क्या हुआ मैं आपको समझा देता हूँ। जब भी आप कोई photography करेंगे तो ये दो तरह के फोटो आपको कैप्चर करके देगा, एक फॉर्मेट रहेगा जेपीजी में और एक फॉर्मेट रहेगा आपका रॉ के अंदर। तो आपको दो फोटो एक ही इमेज के मिलेंगे आपको, जिसमें दो फॉर्मेट अलग अलग रहेंगे। तो आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट आपको इसके अंदर मिल जाता है RAW+JPEG basic, मतलब इसमें जो आपको जो इसका जो साइज़ रहेगा फोटो का साइज़ वो कम रहेगा। नेक्स्ट इसमें है आपको रॉ फॉर्मेट ओनली, अगर आपको रॉ में ही फोटो खींचना है, जेपीजी में नहीं चाहिए तो आप रॉ फोटो में खींच सकते हैं। जेपीजी फाइन का ऑप्शन मिल जाता है, जेपीजी नॉर्मल और जेपीजी बेसिक्स, इस टाइप के आपको इसके अंदर ऑप्शन मिल जाते हैं जिससे आप अपनी फ़ोटो को अच्छी क्रिएटिविटी बनाने के लिए उन फॉर्मेट्स का यूज़ करके अपनी फ़ोटो को इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अब दूसरी बात आती है कि जब हम फ़ोटो कैप्चर करते हैं तो उसके अंदर अगर हम जेपीजी फॉर्मेट में रखें या रॉ फॉर्मेट में रखें, अंतर कैसे पता चलेगा, फ़ोटो की साइज़ क्या बनेगी। अगर हम फाइन पे रखते हैं तो फोटो अपने कितने एमबी का बनेगा और आपका कैमरा चार्ज होने के बाद कितने फोटो कैप्चर कर लेगा आपको पहले से ही पता चल जाएगा। देखो उसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा मैं बता देता हूँ। इसके लिए आपको आपके आई बनने में जो ऑप्शन होता है इसके मतलब इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे आपको सबसे लेफ्ट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलेगा, आपको Image quality का, उस पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं इसमें एमबी भी लिखा आ रहा है और कितने फोटो आपको कैप्चर करना है ये भी लिखा हुआ रहा है। देखो फाइन के अंदर लिखा रहा है पाँच सौ उनपचास फोटो कैप्चर करेगा ये, तो मतलब चौपन एम बी का अपनी फाइल साइज इसमें बनेगी और आपके इसमें पाँच सौ उनपचास फोटो ये कैप्चर कर लेगा। देखो रो रो में कितना है, पैंतालीस एम बी की फाइल है, छः सौ पचास फोटो खींचेगा, ठीक है। इस टाइप से देखिए इसमें सब में आपको एम बी दिख जाती है, साथ में आपको इसके अंदर कितने फोटो खींचेगा ये बता देता है। देख सकते हैं जेपीजी फाइन के अंदर कितना बता रहा है, सत्रह एम बी की फोटो बनेगी और एक हज़ार सात सौ फोटो आप इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शंस इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। आप इसके थ्रू एक जजमेंट लगा सकते हैं कि आपका कैमरा कितने फोटो खींचेगा बैटरी चार्ज होने के बाद। अगर बैटरी आपकी डिस्चार्ज भी होती है तो उसमें कितने फोटो की खींचने की कितनी कैपेसिटी बच जाती है वो भी आप देख सकते हैं इसके अंदर। अब इसमें जो फोटो की साइज रहेगी 4.4 एमबी की रहेगी और फोटो कितने खींचेगा, 6600 फोटो ये खींच सकता है। बेसिक फॉर्मेट में अगर आप फोटो खींचते हैं तो आपको बहुत कम से कम बैटरी इसमें यूज़ होती है और बहुत छोटी फाइल बनती है फ़ोटो की। तो इसे फ़ोटो की जो कैप्चर करने की जो जो बैटरी का जो बैकअप रहता है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और आप बहुत सारी फ़ोटो खींच सकते हैं। बाकी इसमें ध्यान रखना है कि अगर आप बेसिक में फ़ोटो खींचोगे तो इसमें क्या रहेगा कि फ़ोटो की साइज़ होने के साथ साथ कम होने के साथ साथ इसमें आप जो पिक्सल्स हैं वो भी कम होंगे। सपोज़ आप एक पोस्टर बनाना चाहते हैं जिसके अंदर आपको एक बड़ा फ्लेक्स है, बैनर बनाना चाहते हैं साथ में, और बैनर बनाने के लिए जो आपको फोटो क्वालिटी चाहिए फाइन चाहिए या फिर रॉ फॉर्मेट में आप फोटो खींचेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आप रॉ फॉर्मेट फोटो करेंगे तो उसमें क्या रहेगा कि आप अपने हिसाब से उसके अंदर कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, अपने हिसाब से कलर चेंज कर सकते हैं, सब कुछ आपके हाथ में ही रहेगा चेंजेस करना। अगर आप चाहते कि नहीं मेरे को रॉ फॉर्मेट में भी चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में फोटो चाहिए तो वो भी ऑप्शन आपको कैमरे में मिल जाएगा, तो आप दोनों ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। आप एक काम ये भी कर सकते हैं, आपको अगर लगता है कि कुछ फोटो अगर आपको बड़े करना है जिनमें कलर ग्रेडिंग करना है तो उसमें आप फोटो फॉर्मेट चेंज कर दीजिए, RAW+JPEG कर दीजिए, तो आपको दोनों फोटोज़ के अंदर मिलेंगे, रॉ में मिलेगा जेपीजी में मिलेगा, तो दोनों आप यूज़ कर सकते हैं। आपको जो साइज में कलर ग्रेडिंग करना है उसको रॉ को इस्तेमाल कर लें, और अगर आपको कोई सोशल मीडिया फोटो डालना है तो उसको आप जेपीजी में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये कुछ कुछ फॉर्मेट्स होते हैं जिसके अंदर आप अच्छी से अच्छी प्रोफेशनल लेवल की कलर, कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं। I hope आपको बहुत चीज़ समझ में आ गई होगी कि आपको अगर रॉ फोटो में खींचना है फोटो तो कहाँ पे जाके कौन सी सेटिंग एनेबल करना पड़ेगी।
इसी टाइप की नई नई वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। अगर आप वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं इसी तरह की कुछ नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। Take care, bye bye.